भाई दूज या भया दूज भाई बहन के अठूट फ्रेम का प्रतीक है। इस दिन बहने अपने भाई के माथे पर दिलग करती है और उनकी लंबी आयू के लिए इश्वर से प्रात्ना करती है। भाई दूज की कथा इस प्रकार से है। छाया भगवान सूर्य देव की पत्मी है जिनकी दो संताने हुई यम्राज और यमुना यमुना अपने भाई यम्राज से बहुत प्यार करती थी वो उनसे सदा यह निवेधन करती थी कि वे उनके घर आकर भोजन ग्रहन करे लेकिन यम्राज अपने काम में व्यस्त रहने के कारण यमुना की बात को टाल जाते थे एक बार कार्तिक शुक्ल द्वितिया को यमुना ने अपने भाई यम्राज को भोजन करने के लिए बुलाया तो यम्राज मना ना कर सके और बहन के घर चल पड़े रास्ते में यम्राज ने नरक में रहने वाले जीवों को मुक्त कर दिया भाई को देखते ही यमुना बहुत प्रसन्न हुई और भाई का स्वागत सत्कार किया यमुना ने प्रेम से भरा भोजन बनाया और उनका भोजन रहन करने के बाद प्रसन्न होकर यम्राज ने बहन से कुछ मांगने को कहा यमुना ने उनसे मांगा कि आप प्रतिवर्ष इस दिन मेरे यहां भोजन करने आएंगे और इस दिन जो भाई अपनी बहन से मिलेगा और बहन अपने भाई को ठीका करके भोजन कराएगी उसे आपका डर ना रहे यम्राज ने यमुना की बात मानते हुए तथास्तु कहा और यमलोक चले गए तभी से ये मानता चली आ रही है कि कार्तिक शुक्ल द्वितिये को जो भाई अपनी बहन का आतित्थ स्विकार करते हैं उन्हें यम्राज का भय नहीं रहता